Marvel Cinematic Universe यानी कि MCU reboot हो जाएगा Secret Wars के बाद। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये हमारे स्पॉइलर किंग मार्क रफेलो कह रहे हैं। प्लस मल्टीवर्स सागा के बाद एक फोकस शिफ्ट होगा, इसके रूमर्स भी सामने आ रहे हैं। पर अगर MCU reboot होगा तो क्या ये अच्छी बात है या बुरी? प्लस Marvel Comics अपनी पूरी कंटिन्यूटी को कभी reboot नहीं करता, ये DC का काम है। पर reboot करने के और भी तरीके हैं, जैसे फेज 4 में हुआ और किसी को पता भी नहीं चला। अभी Marvel Studios अभी तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट Secret Wars की तैयारी कर रहा है, जहां अभी तक आए सारे Marvel प्रोजेक्ट्स, और मेरा मतलब है कि सारे के सारे Marvel प्रोजेक्ट्स को ध्यान में रखते हुए कास्टिंग की जाएगी। पर इसी बीच reboot की खबर फैंस को कंफ्यूज भी कर रही है। क्या reboot की जरूरत है? क्या reboot से पिछले सारे प्रोजेक्ट्स की वैल्यू खत्म हो जाएगी? ये किस टाइप का reboot होगा, सॉफ्ट या हार्ड? तो ये क्वेश्चन अच्छे हैं और इनका बहुत सेंस बनता है। अभी DCU भी reboot हो रहा है, जहां करंट DC प्रोजेक्ट्स को इसका नुकसान झेलना पड़ रहा है, पर शायद Marvel के केस में मामला अलग है। तो दोस्तों आपका स्वागत है road to secret wars के नए एपिसोड में, जहां आज हम बात करने वाले हैं Avengers Secret Wars के होने वाले MCU reboot के हिंट के बारे में। तो दिल दहला देने वाले और मल्टीवर्स हिला देने वाले स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो पहले अपन इस reboot के सोर्स को डिस्कस करते हैं। मार्क रफेलो ने अपने एक इंटरव्यू में कहा कि एंड गेम को टॉप करना इतना आसान भी नहीं होगा, पर यहाँ बिग बैंग होने वाला है, हम सब बिग बैंग के साथ जाएंगे। अब मार्क रफेलो जो कि इन्फिनिटी वॉर से पहले ही बोल चुके थे कि सब मर जाएंगे, और वो थॉर रैग्नारॉक के शुरू का पार्ट भी Instagram पर लाइव स्ट्रीम कर चुके हैं, उनके अंदर कुछ नहीं रुकता। तो हम सब इन्फिनिटी वॉर से ही जानते हैं कि Marvel Cinematic Universe शुरू हुआ बिग बैंग के साथ, और इसके बारे में हमें लोकी के सीजन 1 में भी पता चला। तो सब खत्म होगा बिग बैंग के साथ, सीधे सीधे इंडिकेट करता है टोटल reboot को, जहां इंकर्जन भी होने वाला है, जिसका रिजल्ट होगा एक यूनिवर्स की तबाही। मल्टीवर्सल वॉर से कई यूनिवर्स तबाह होने वाले हैं और सेक्रेड टाइमलाइन पर खतरा तो चल ही रहा है। तो reboot के लिए तो यहाँ सारे इंग्रेडिएंट्स अपनी अपनी जगह पर हैं, बस अब वॉर की जरूरत है, वो भी एक नहीं कई सारे वॉर, Secret Wars। पर सही सवाल सामने रखा जाए तो क्या reboot की जरूरत है भी? टेक्निकली देखा जाए तो है भी और नहीं भी। आपको पता है MCU से जाने वाले मेन 3 कैरेक्टर्स की कितनी सारी स्टोरीज दिखना अभी बाकी थी। हमें Iron Man का Extremis saga, God Killer armour, Armor Wars और न्यू एरा स्टोरी लाइंस देखने थे। Captain America का Man Out of Time, Death of Captain America, Mad Bomb और डायमेंशन जी जैसी स्टोरी लाइंस देखनी थी। यहाँ तक कि ब्लैक विडो की स्टोरीज भी रह रही थी। इन सब के ऊपर एसगार्ड के विलन्स के बारे में अगर आपको पता चलेगा तो आपके होश उड़ जाएंगे। इन सब के देखने से पहले ही एसगार्ड को खत्म कर दिया गया। अभी वाले MCU में भी कई की प्लेयर्स मिसिंग है, जैसे इनह्यूमंस, म्यूटेंट्स और कई बड़ी टीम्स। अकेले म्यूटेंट्स के कई ऐसे विलन्स हैं जिनकी स्टोरीज आपके होश उड़ा देंगी। यहाँ तक कि Avengers versus X-Men, Spiderman, Deadpool का टीम अप, MCU की डार्क फिनिक्स सागा, गैलेक्टस और कई सारे टॉप टियर कैरेक्टर्स जो कि MCU में नॉर्मल होने चाहिए थे पर राइट्स के इशू की वजह से नहीं है। और इस सेंस में कहीं ना कहीं reboot का सेंस बन रहा है ताकि सब कुछ नॉर्मल हो जाए और MCU का असली पोटेंशियल फैंस के सामने आए। पर अभी की स्टोरीज की वैल्यू भी खत्म नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये स्टोरीज ही रिस्पॉन्सिबल है हमें Marvel या कहीं Superhero फैन बनाने के लिए। तो अगर reboot के लिए कहा जाए तो हाँ, एक कंटिन्यूटी चाहिए जहां फैंस इन सारे कैरेक्टर्स और ऑसम स्टोरीज को एक साथ आगे आते हुए देखें। एक नई टाइमलाइन जहां टीम्स एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं फैंटास्टिक फोर हमें ब्रूस बैनर के साथ काम करते हुए दिख रहे हैं। वुल्वरीन, Captain America और डेडपूल जाएंगे the good the bad the ugly story line के लिए और Iron Man का सामना हो डॉक्टर डूम से। पर ये सब होते हुए पिछली स्टोरीज पर कुछ असर ना पड़े और ऐसा हो सकता है एक ऐसे reboot से जिससे पिछली सारी स्टोरीज की वैल्यू भी बनी रहे और नई स्टोरीज के लिए हम एक्साइटेड भी हों। इसे सॉफ्ट reboot कहते हैं और MCU फेज 4 में ऐसा कर चुका है, वो भी स्पाइडरमैन के साथ। स्पाइडरमैन नो वे होम में स्पाइडरमैन की अभी की जर्नी तो क्या, आज तक आई हुई सारी स्पाइडरमैन Movies की वैल्यू बढ़ गई और फैंस आने वाली स्टोरीज के लिए एक्साइटेड भी हैं। यहाँ बस ये हुआ कि पूरी दुनिया भूल गई कि पीटर पार्कर ही स्पाइडरमैन है, जिसके साथ स्पाइडरमैन अब अकेला है, उसके पास कोई स्टार्क टेक सपोर्ट नहीं है, कोई निक फ्यूरी से लेना देना नहीं है और कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कि उसे MCU से जोड़े सिवाय उसकी अपनी यादों के। तो ये सेम चीज़ हो सकती है Secret Wars के साथ, जहां हमें ऑलरेडी पता है कि पूरे मल्टीवर्स के हीरोज और क्या पता विलन्स भी असेंबल होंगे और लास्ट में कैंग को रोकेंगे मल्टीवर्स को बचाने के लिए। इनकर्जन भी साथ साथ होगा और एक यूनिवर्स तबाह हो जाएगा और दूसरा यूनिवर्स बच जाएगा और लास्ट में जो यूनिवर्स बचेगा उसमें सारे Superhero होंगे, चाहे पुराने या नए। पर अब एक और सवाल सामने आता है कि दूसरा यूनिवर्स कौन सा होगा जो तबाह होगा। हाँ, तो दूसरा यूनिवर्स अभी फिलहाल कुछ भी हो सकता है। अभी फेज 4 में हमें अर्थ 838 दिखाया गया, जहां इनकर्जन होने की बात भी हो रही थी। वो अर्थ तबाह हो सकता है इनकर्जन में, या फिर फॉक्स Marvel कैरेक्टर्स का अर्थ जिसके कैरेक्टर्स रूमर्ड है Secret Wars में दिखने के लिए, वो अर्थ भी तबाह हो सकता है। पर यहाँ तीसरा और ज्यादा खतरनाक ऑप्शन भी है। Marvel Comics में जो अर्थ इनकर्जन में जाता है वो था Marvel अल्टीमेट यूनिवर्स, जिसे अर्थ 1610 के नाम से जाना जाता है। ये अर्थ 2015 की Secret Wars में तबाह हो गया था और इस सीरीज के एंड में इसके कुछ कैरेक्टर्स मेन Marvel यूनिवर्स में आ गए थे। अब Marvel ने अल्टीमेट यूनिवर्स स्टैब्लिश किया था साल 2000 में, जहां मेन Marvel यूनिवर्स जैसे कैरेक्टर्स ही हमें दिखे, ultimate Iron Man, ultimate Thor और कई सारे अल्टीमेट Superhero. अब ये यूनिवर्स बना था Secret Wars के एंड में हमेशा हमेशा के लिए जाने के लिए। पर क्या आपको पता है Cinematic Universe में अल्टीमेट यूनिवर्स जैसा कौन सा यूनिवर्स है? Marvel Cinematic Universe. Ultimate universe में Avengers को शील्ड फॉर्म करता है, MCU में भी ऐसा ही होता है। मेन Avengers की लाइनअप अल्टीमेट Avengers की लाइनअप से भी मिलती है। चितौरी इंस्पायर्ड है अल्टीमेट यूनिवर्स से, हॉकाई स्कारलेट विच के कॉस्ट्यूम इंस्पायर्ड है अल्टीमेट यूनिवर्स से। इन सब के साथ पूरे MCU की डाउन टू अर्थ सेटिंग तक ली गई है अल्टीमेट यूनिवर्स से। प्लस MCU के निक फ्यूरी का लुक सेम है अल्टीमेट के निक फ्यूरी से। तो क्या MCU की किस्मत भी अल्टीमेट Marvel यूनिवर्स जैसी होगी? ऐसा हो सकता है। यानी कि ये इंडिकेशन है कि MCU तबाह होगा Secret Wars के एंड में और MCU Superhero उठ के जाएंगे नए यूनिवर्स में, जहां इनह्यूमंस, म्यूटेंट्स और कई major super hero teams already exist करती होंगी, जिनके साथ साथ वो Superhero जिन्हें हमने इन्फिनिटी सागा के एंड में खो दिया उन्हें भी वापस लाया जा सकता है, सेम एक्टर्स के साथ नहीं पर नई स्टोरीज के साथ। तो ओवरऑल डिस्कशन सीधे सीधे एम कर रहा है reboot की तरफ और ये reboot सॉफ्ट होगा और नो वे होम की तरफ कोई बड़ा चेंज नहीं लाएगा, बस सिंपल नया यूनिवर्स, नए ऑसम Superhero और सुपर विलन्स और SuperSuper स्टोरीज के साथ। मल्टीवर्स सागा के बाद फोकस शिफ्ट होगा MCU के म्यूटेंट्स की तरफ, जहां हमें म्यूटेंट्स की ओरिजिन और उनकी जबरदस्त स्टोरीज दिखेंगी MCU स्टाइल में, और इसके लिए हम वेट नहीं कर सकते।
तो दोस्तों ये थी वीडियो MCU reboot के बारे में। लाइव Action यूनिवर्स में कॉमिक्स के जैसे कैरेक्टर्स हमेशा एक जैसे नहीं दिखेंगे। लाइव Action अडेप्टेशन में कैरेक्टर के एक्टर्स एज करते हैं, जिसकी वजह से 10-12 साल तक एक कैरेक्टर को प्ले करने के बाद एक्टर्स को जाना ही पड़ता है। और यही जरूरत पड़ती है यंग एक्टर्स को हायर करने की या reboot करने की, ताकि कहानी कभी ना रुके। पर फिर भी अगर उनसे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपको कोई नया फैक्ट इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज़ हमें कमेंट पर जरूर बताएं। हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें, हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप हल्क को अपने सबसे गुस्से वाले फॉर्म में देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी world war Hulk comic series recommend करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को Like और शेयर जरूर करें और ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.